ऑस्टेलिया की जीत पर बावाराजमी ने दी पिर्थी के रिया भारतिया फैंस को चड़ाया वसीम अक्रम और स्वयवक्तर भी भारत की हार पर बोल उठे दोस्टों कर आप भी भारतिय टीम के फैन है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें पाकिस्तान की ओर से और भी कैई किटर्स ने रियक्ट किया है स्विंग के किंग वसीम अक्रम ने लिखा विश्ब चैंपियन बनने के लिए औस्टेलिया को बदाई आउस्टेलिया ने भारत को राकर छेटी बार वंडे विसकप के खिताब जीत लिया है एमदाबाद के नरदनबोधी स्टेडे में खेले गए फानल में कंगार वो ने चैविकट से जीत हासिल की और साथ ही भारत के लगातार दज जीत का सिलसला भी तोड़ दिया मैच के बाद सोचल मीडिया पर काफी पिर्दी के लिए आ रही हैं वहीं पाकिस्तान के कपतान बावाराजमी ने फानल मैच के बाद पोस्ट किया है उनने इस्ट्रागाम स्टोरी पर पोस्ट में लिखा किरिकट ओस्टलिया को बदाई क्या कमांडिंग परफॉर्मेंस कि टेग किया है दरसल सनायरा वसीम अकर्म की पतनी है वह ओस्टलिया इन्यागरिक हैं वहीं सौय वक्तन ने कहा ओस्टलिया ने विसकप छटी वार जीत लिया है अगर आप लाल वाली मिट्टी की पिछ पर मैच करा देते तो टॉस पर इतना डर्वन नहीं होना पड़ता टॉस जैसे या फारे तो आपको लगा कि आप स्पीनर को लगा कर ओस्टलिया बल्लेवाजों को फसा लिंगे जो की नहीं हो सका मुझे टीम इंडिया की एप्रोच अच्छी नहीं लगी भारत वर्ल्ड का फार चुका है अगर कोई था जो उन्हें रोक सकता था तो वैं ऑस्टलिया ही टीम थी जुनों ने उन्हें रोक दिया वकार युनिस ने भी ऑस्टलिया की जीत पर जसन मनाया उन्होंने लिखा आपको पहले भी कहा था बैट कमिंस और उनकी टीम साथियों को बढ़ाई पाकिस्तान के पूर कप्तान सौय मिलिक ने लिखा टीम इंडिया जीत की हगदार है टीम इंडिया ने पूरे विसकप मे सांदार पर दसन किया लेकिन मैंने हमेशा कहा है कि टीम ऑस्टिरया दवाव में सरसेस्ट पर दसन करती है और उन्होंने फाइनल में एक वार फिर यह सावित कर दिया दोस्तों टीम इंडिया फाइनल में किस कान्डों की वजह से हारी हमें कमेंट बोक्स में जड the Watch अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वेल आइकन को प्रेस कर लें और लाइक के बटन पर किलिक करना ना भूलें क्योंकि हम इस चैनल पर किर्किट से जुड़ी अपडेट लगाताल लाते रहते हैं